हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, Indian Polity के टेंथ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में डिस्कस करेंगे। क्या है यूनियन एग्जीक्यूटिव? देखो, यूनियन एग्जीक्यूटिव का मतलब यह है केंद्रीय कार्यपालिका। अब केंद्रीय कार्यपालिका में हम राष्ट्रपति वगैरह, प्रधानमंत्री सबके बारे में ऐसे डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हम राष्ट्रपति और इसी के साथ हम राज्यपाल को भी कवर है वो करेंगे। मतलब हम ये ऐसे कवर करेंगे कि राष्ट्रपति सेंट्रल में क्या काम करता है और स्टेट की बात करें तो राज्यपाल किस तरीके से काम करता है, दोनों में किस पावर का डिफरेंस है, वो चीज़ चीज़ें कवर करेंगे। बाद में हम प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री इस क्रम में आगे चलते रहेंगे। तो देखो, अभी तक हमने क्या पढ़ा एक बार जल्द से थोड़ा सा वो देख लेते हैं। कल वैसे हमने जो हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, डी पी एस पीज़ हैं, उनको कवर किया था एक एक करके। अगर उसमें आपको कोई भी डाउट हो तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि उसका सोल्यूशन है वो किया जा सके। अब देखो, उसमें हमने ये भी देखा था कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो हमारे संविधान में कहाँ से अडॉप्ट की गई थी, बताइए बताइए। देखो, ये तो आपको पता होना चाहिए। फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो रसिया, यानी कि जो सोवियत रूस है वहाँ से इंडिया ने अडॉप्ट की थी। और ये कब की गई थी? ये बेसिकली अडॉप्ट की गई थी 1976 में। कौन सा? फोर्टी टू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो था, मतलब कि बयालीसवें संविधान संशोधन जो कि 1976 में हुआ था, उसके तहत फंडामेंटल ड्यूटीज़ इंक्लूड की गई थी। अब देखो, फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्यों आई थी? क्योंकि देखो, स्टेट की और सारी जिम्मेदारी दे दी गई हैं, तो भैया अब देश के नागरिकों की तो कोई जिम्मेदारी होनी चाहिए ना, और इसीलिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ को इंक्लूड है वो किया गया था। खैर, वो हमने कल डिस्कस कर लिया था। अब आज हम देखेंगे यहाँ पे राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद है, सबको साथ साथ कवर करते हुए चलेंगे। चिंता की कोई बात नहीं है, लक्ष्मीकांत को हम अलग से कवर करेंगे, बस पहले हम हमारे एक नोट्स की फॉर्म में इनको कवर है वो कर रहे हैं। देखो, राष्ट्रपति की बात ही है, सबसे पहले आर्टिकल से ले लेते हैं। आर्टिकल 53 ए या 53 फर्स्ट। आर्टिकल 53 का जो फर्स्ट लॉ वो क्या कहता है कि संघ की कार्यपालिका, यानी कि जो संघ, संघ का मतलब यूनियन, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि भारत देश का वो एक संघ है ना, तो इसकी जो कार्यपालिका की जो शक्ति है, यानी कि भारत की जो यूनियन है और इस यूनियन की जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो वैसे तो राष्ट्रपति में निहित होती है। देखो, वर्ड पे फोकस करना, भारत की जो कार्यपालिका की जो पावर है ना वो राष्ट्रपति में निहित होती है, और ये डायरेक्टली राष्ट्रपति खुद यूज़ नहीं करता, ये प्रधानमंत्री के थ्रू यूज़ करता है। मतलब हमारे देश में जो भी कुछ काम होता है करता कौन है? करता तो वैसे प्रधानमंत्री है, बट जो पावर होती है वो एक्चुअली राष्ट्रपति के पास होती है। राष्ट्रपति की मतलब आप ये बोल सकते हो कि सारी पावर का यूज़ प्रधानमंत्री कर रहा है। रियल में सारी पावर राष्ट्रपति के पास है, बट राष्ट्रपति खुद उनका यूज़ नहीं कर रहा है। देखो, सीन क्या होता है कि राष्ट्रपति जो भी कुछ काम करता है ना वो मंत्रिपरिषद की एड और एडवाइस पे काम करता है, और मंत्रिपरिषद का हेड कौन होता है? प्रधानमंत्री। तो यानी कि इनडायरेक्टली हम बोल सकते हैं कि प्रधानमंत्री सब कुछ करता है। हम देखो, ऐसा रियल लाइफ में हमें पता भी है कि होता क्या है, बट हमें रियल प्रोसीजर का पता होना चाहिए कि कैसे कैसे क्या सीन है।
क्योंकि देखो आर्टिकल 74 का जो पहला लॉ वो ये कहता है कि राष्ट्रपति की सहायता के लिए, अब देखो अकेला राष्ट्रपति सब कुछ तो कुछ कर नहीं सकता, तो ऑब्वियसली इसको कोई ना कोई एडवाइस देने वाला चाहिए, कोई ना कोई कंसल्टेंसी या कोई ना कोई हेल्प की जरूरत होती है। उसके लिए एक मंत्री परिषद होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मंत्री परिषद। और ये मंत्री परिषद क्या करेगी, यही एक्चुअली राष्ट्रपति को एडवाइस देगी और उसी के आधार पे काम करेगा। मतलब सारा बिल है वो राष्ट्रपति के नाम पे करता है और बाकी वैसे काम कौन करता है? प्रधानमंत्री। क्यों? क्योंकि मंत्री परिषद का हेड कौन होता है? मंत्री परिषद का हेड है वो प्रधानमंत्री होता है। तो इसीलिए सिंपल सी बात है कि जब हेड है वही वो तो काम करेगा। तो ये यहाँ पे बात है। अब देखो कुछ चीज़ें आपके दिमाग में यही होगी कि भाई अगर जैसे कि मंत्री परिषद ने कोई भी एडवाइस दी राष्ट्रपति को कि आपको ऐसे करना है, तो क्या वो सलाह उसके लिए बाध्यकारी है, मतलब उसको माननी ही पड़ेगी, या फिर वो उसके लिए मना कर सकता है, नहीं कर सकता, क्या क्या सीन है। तो देखो बात ऐसी है, चौवालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना, कब हुआ था? 1978 में। उसमें ये चीज़ क्लियर कर दी गई थी कि राष्ट्रपति है ना वो मंत्री परिषद की जो एडवाइस है ना इसी के बेसिस पे काम करेगा। मतलब राष्ट्रपति अकेले नहीं कर सकता सब कुछ। खैर वो अलग बात है कि राष्ट्रपति के पास कुछ पावर है, वीटो पावर, जैसे कि वो कुछ काम है वो अकेले खुद पे ही कर सकता है। बट नॉर्मली जो सारे काम होते हैं डेली लाइफ के, जो भी आप मतलब कि पार्लियामेंट से रिलेटेड हैं, उनमें सारे काम में वो राष्ट्रपति मंत्री परिषद की परामर्श के बाद ही कर सकता है कि मंत्री परामर्श जो सॉरी मंत्री परिषद जो परामर्श देगी, जो एडवाइस देगी, उसी के अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा। मतलब उसके अगेंस्ट जाके काम राष्ट्रपति नहीं कर सकता। बट इसमें बाद में एक चीज़ और ऐड की गई थी, वो चीज़ ये थी कि भाई जो परामर्श है ना वो राष्ट्रपति एक बार वापस भी भेज सकता है कि एक बार आप विचार कीजिए भाई, इसके बाद में आप देखिए। और अगर उस कंडीशन में जो हम बात करेंगे मंत्री परिषद है, अगर वो फिर सेम का सेम प्रस्ताव भेज दे कि नहीं भाई हमें तो इसमें कोई चेंज नहीं करना, आपको यही काम है वो करना है, तो उस कंडीशन में राष्ट्रपति के लिए वो बाध्यकारी हो जाती है और राष्ट्रपति को वो काम है वो करना ही होता है। मतलब केवल मंत्री परिषद की जो सलाह होती है उसको केवल एक बार राष्ट्रपति वापस कर सकता है, बाकी तो उसे मानना ही होता है। ये जो परामर्श वाला था कि भाई एक ही बार वाला सीन है, ये बेसिकली ऐड किया गया था। हम बात करें तो यहाँ पे चौवालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ था 1978 में, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो यहाँ पे बात आती है वो आती है कि भाई जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति है राष्ट्रपति करता है, ये आपको बताइए। तो देखो ये बेसिकली वैसे आर्टिकल 75 में आती है कि जो प्रधानमंत्री है, यानी कि जो मंत्री परिषद का जो हेड होता है, मुखिया होता है, उसकी नियुक्ति वैसे राष्ट्रपति करता है और बाकी जो मंत्री होगी उनकी जो नियुक्ति है वो प्रधानमंत्री की परामर्श से राष्ट्रपति करता है। मतलब सबसे पहले प्रधानमंत्री की नियुक्ति का काम होता है। देखो अभी आपको बताया कि पिछले मतलब अभी इलेक्शन हुए थे कुछ टाइम पहले ही, तो उस इलेक्शन में क्या सीन होता है, इलेक्शन हो गए, इसके बाद में राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जिस भी दल के पास बहुमत था वो, और इसके बाद जो प्रधानमंत्री है उसने मंत्रिपरिषद का गठन किया और फिर उनको सबको अपॉइंटमेंट है, या हम बोले कि सबको एक तरीके से मतलब जो उनकी सीट है प्रॉपर वो उनको प्रोवाइड करवाएगी राष्ट्रपति के द्वारा। ये सारा सीन है वो होता है। अब देखो दो चार फैक्ट जैसे ये हैं, एक तो कि जो मंत्री होते हैं ना वो बेसिकली राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही काम करते हैं। मतलब राष्ट्रपति है वो जब तक जाएगा तब तक ही वो अपने पद पर रहेंगे। खैर उनको तब चाहे वो हटा नहीं सकता, उसके लिए कुछ ना कुछ कंडीशन होती है। उसी कंडीशन में अगर किसी भी मंत्री को हटाना हो तो उसके लिए प्रोसीजर क्या होती है। देखो मंत्री को हटाना हो तो ऑब्वियसली लोकसभा से ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए, मतलब कि प्रधानमंत्री चाहेगा तभी किसी मंत्री को हटाया जा सकता है और राष्ट्रपति तभी हटा पाएगा। इसके बाद में एक प्रावधान ये है कि जो मंत्री परिषद है पूरी, देखो जो मंत्री हैं वो किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है सारे रूप से। मंत्री की अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत वो रह रहे हैं, बट जो पूरी मंत्री परिषद है ना, ये किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है। मंत्री परिषद है वो बेसिकली पूरी की पूरी मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है, क्योंकि मंत्री परिषद ही तो मिलकर लोकसभा बना रही है और लोकसभा के प्रति वो जिम्मेदार है वो होगी। तो ये फैक्ट आपको थोड़ा माइंड में रखना है। क्या बताया मैंने अभी आपको, मैंने आपको ये बताया अभी कि मंत्री हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर रहते हैं। और दूसरी बात ये बताई कि मंत्री परिषद है वो सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल है वो होती है, मतलब उसकी सारी जिम्मेदारी लोकसभा के प्रति होती है। अब सवाल ये उठता है कि भाई जब मंत्री परिषद है वो कोई ऐसी कंडीशन में हो कि वो कोई भी मतलब परामर्श नहीं दे पा रही हो राष्ट्रपति को, तो क्या सीन होगा। देखो ये सीन तब होता है जब या तो कोई जो करंट मतलब रनिंग प्रधानमंत्री वगैरह हो उसकी डेथ हो जाती हो, उस कंडीशन में क्या है कि मंत्री परिषद का कोई हेड नहीं है तो मंत्री परिषद कोई डिसीजन ले नहीं ले पाती है और वो राष्ट्रपति को परामर्श नहीं कर सकती। तो उस कंडीशन में राष्ट्रपति के पास फ्री पावर होती है, वो जिसको चाहे प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकता है। बट लेकिन और लेकिन बात ऐसी है कि जिसको भी उसने राष्ट्र सॉरी प्रधानमंत्री नियुक्त किया है उसको एक निश्चित टाइम पीरियड होता है, उस टाइम पीरियड में बहुमत हासिल करना होता है। अगर उस टाइम पीरियड में उन्होंने बहुमत हासिल नहीं किया होता है तो सरकार गिर जाती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रख ली है। तो इसीलिए क्या सीन होता है कि जो भी पार्टी मेजोरिटी में होती है ना, उसी के सदस्य को बेसिकली, या हम बात करें उसी के मंत्री को क्या किया जाता है, प्रधानमंत्री बनाया जाता है, ताकि वो आसानी से बहुमत हासिल कर सके। तो ये कुछ फैक्ट हैं आपको ध्यान में रखने के लिए। और रही बात ऐसी कि लोकसभा के इलेक्शन हो गए और किसी भी पार्टी को मेजोरिटी वाली सीटें नहीं मिल रही हैं, तो उस कंडीशन में आपको पता है कि क्या होता है, गठबंधन की सरकार बनती है। और गठबंधन की सरकार के लिए क्या होता है, जो भी जिस भी गठ मतलब जो भी जितने दो चार ग्रुप हैं मिलके सरकार बना रहे हैं उनको बहुमत साबित करना होता है पार्लियामेंट में, तभी उनकी सरकार रह पाती है, अदरवाइज उनकी सरकार कोलैप्स हो जाती है। तो ये आपको कुछ फैक्ट ध्यान में रखना चाहिए। अब देखो, हाँ एक बार <clears throat> अब बात ऐसी है, जो भी कोई रनिंग या करंट जो प्रधानमंत्री है, ठीक है, उससे एक्चुअली ये लग रहा है कि यार उसकी सरकार गिर सकती है, या मतलब उसे कोई ना कोई गड़बड़ लग रही है कि उसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, तो उस कंडीशन में वो क्या कर सकता है, लोकसभा को भंग करवाने की कोशिश कर सकता है। और अगर ये बात राष्ट्रपति को पता चल जाए कि भाई ये प्रधानमंत्री अपनी इज्जत बचाने के चक्कर में ये सारे कांड कर रहा है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की एडवाइस को माने। तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है।
यानी कि आपको बहुत ही सीधी लैंग्वेज में कहूँ तो ये मतलब हो गया कि यदि कोई तत्कालीन प्रधानमंत्री है और उसे लोकसभा भंग करने की लग रही हो कि भाई लोकसभा भंग कर दूं ताकि मेरी सीट बच जाए, तो उस कंडीशन में राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की एडवाइस मानने के लिए बाध्य नहीं है। तो ये कुछ फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं कि भाई कैसे कैसे क्या सीन है वो होता है। अब आगे बात आती है आर्टिकल 103। आर्टिकल 103 है, देखो वैसे आपको सारे आर्टिकल रटने की जरूरत नहीं है, बट मैं ये बोलूँगा कि आपको आर्टिकल 51 ए जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है ना, वहाँ तक तो आपको अंगुलियों पे रहने चाहिए कि जब भी आपको नींद आ रही हो तो भी आपको याद हो कौन कौन से में क्या सीन है, क्योंकि देखो वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है और इतने ज़्यादा भी नहीं है कि आप उनको याद नहीं कर सकते, तो वो तो एटलीस्ट आपको याद होने ही चाहिए और आप याद कर लेना क्योंकि वो तो आपको कहीं ना कहीं काम आ जाएंगे, इवन आपको आंसर राइटिंग में भी काफ़ी हेल्प उनसे मिलेगी। अब देखते हैं आगे। हाँ, आर्टिकल 103 की बात कर रहे थे। आर्टिकल 103 में जो सेकंड लॉज है ना, वो ये कहता है कि यदि किसी संसद सदस्य को डिस्क्वालीफाई या अयोग्य घोषित करने का मामला है ना, वैसे तो स्पीकर के पास होता है कि स्पीकर ही डिसाइड करता है कि भाई इसको योग्य करना है नहीं करना, बट अगर वो मामला राष्ट्रपति के पास पहुंच गया है, वर्ड पर ध्यान जाना, वैसे तो अगर किसी भी जो मेंबर को डिस्क्वालीफाई करने का काम हो ना, वो तो स्पीकर के पास होता है, बट अगर किसी कारणवश मामला राष्ट्रपति के पास आ गया है कि भाई इसको डिस्क्वालिफिकेशन का सीन है, तो राष्ट्रपति क्या करेगा, इलेक्शन कमिश्नर ना, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनसे मतलब परामर्श करेगा कि भाई ऐसा ऐसा सीन है, बताइए क्या करना है। और उस कंडीशन में जो भी कार्य होगा वो इलेक्शन कमीशन और राष्ट्रपति आपस में मामला सेट करके कर लेंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना, और उसके जो इलेक्शन कमीशन ने जो एडवाइस दी है उसी के मुताबिक यहाँ पे राष्ट्रपति को काम है वो करना होता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब आता है एक आर्टिकल आता है, वो आता है 217। आर्टिकल 217 का जो थर्ड पार्ट है ना, वो ये कहता है कि एक वहाँ पे एक पर्सन मतलब एक क्वेश्चन मार्क बन जाता है, तो कि यदि किसी उच्च न्यायालय, ये नहीं कि किसी कोई भी हाई कोर्ट का जो न्यायाधीश है ना, इसकी क्या तो एज होनी चाहिए, और इसको लेके अगर कोई भी विवाद होना तो उस कंडीशन में क्या होगा, राष्ट्रपति क्या करेगा, मतलब वर्ड क्या सीन था कि अगर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस या हाई कोर्ट का जो जज है उसकी एज को लेके इशू उठ रहा हो, कोई भी किसी भी तरह का सवाल हो, तो राष्ट्रपति क्या करेगा, जो सर्वोच्च न्यायालय यानी कि जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है सीजीआई, उनसे परामर्श करके काम करेगा। तो ये दो फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। देखो मेरा यहाँ पे आर्टिकल बताने का मोटो नहीं है कि आर्टिकल आप रटने बैठ जाओ, यहाँ पे मेरा मोटो ये है कि अगर हाई कोर्ट के जज का मामला है एज को लेके और उसको लेके कुछ भी विवाद है तो उसको सेटल करना है, तो राष्ट्रपति चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसल्ट करेगा और इसके बाद में काम करेगा। और वहीं अगर कोई मंत्री की मतलब डिस्क्वालिफिकेशन का सीन है तो क्या करेगा, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनसे डिस्कस करेगा और उसके बाद में काम किया जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पे दो चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ, ना कि मेरा यहाँ पे मोटो ये नहीं है कि मैं आपको आर्टिकल बताऊँ कि आप ये आर्टिकल रटो।
ठीक है, ये चीज़ तो आपने यहाँ पे देख ली। अब देखो बात ऐसी है, राष्ट्रपति के पास कुछ ना कुछ पावर तो होनी चाहिए भाई। देखो वो चीज़ें हम वैसे लक्ष्मीकांत में डिस्कस कर लेंगे कि एज पैंतीस साल होनी चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए वगैरह वगैरह, वो देखो चीज़ें आप बेसिक पढ़ भी सकते हो, बट खैर हम उनको वहाँ पे कवर करेंगे, यहाँ पे उन चीज़ों को हम एक बार फोकस नहीं कर रहे हैं। फिर बात ये आती है कि देखो राष्ट्रपति है वो सारा मतलब सारा जो काम हो रहा है वो राष्ट्रपति के नाम पे हो रहा है, तो भाई कुछ ना कुछ पावर तो राष्ट्रपति के पास होनी चाहिए। तो बात ऐसी है कि जो भी स्टेट है, मतलब सारे स्टेट के जो राज्यपाल हैं, आप भी मान लो वहाँ कुछ भी काम हो रहा है और राष्ट्रपति उनसे रिपोर्ट मांग सकते हैं। और ऐसी बात सेंट्रल में है कि क्या काम हो रहा है पार्लियामेंट वगैरह में, उससे संबंधित जो भी रिपोर्ट है वो राष्ट्रपति मांग सकता है कि भाई आप रिपोर्ट दीजिए, मैं देखूंगा क्या क्या आप धांधलेबाजी क्या सीन वगैरह चल रहा है। समझ में आया? ये काम यहाँ पे किया जाता है। अब हम देखते हैं, एक सेकंड में पानी पी लेता हूँ हाँ, आपको पता होगा देखो कि भारत में जो इलेक्शन की प्रोसीजर होती है वो कौन सी होती है। जैसे कि भारत में डायरेक्ट इलेक्शन सिस्टम है क्या है, तो देखो आपको बताया कि भारत में normally first past the post sorry the post system है, मतलब कि जिसको ज़्यादा सीटें मिलेंगी ना उसी के आधार पे मामला डन हो जाता है। कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ पे कि भाई कौन सी पार्टी को मतलब कितने वोट वगैरह का सीन नहीं होता है, जिसको जितने ज़्यादा वोट मिले वही आपको पता है विजेता होता है। जैसे कैसे कि ये मान लो कि सौ वोट पड़े हैं तो सौ वोट में जिसको ज़्यादा वोट मिल गए, मान लो कि सौ वोट में पाँच कैंडिडेट खड़े हो रहे हैं और एक कैंडिडेट को मिल रहे हैं बीस, एक को मिल रहे हैं दस, एक को मिल रहे हैं तीस, इस तरीके से मिल रहे हैं। और जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिल जाएंगे, मान लो एक को पचास मिल गए, तो जिसको पचास मिल गए, खैर ऐसे तो हो नहीं सकते, मान लो कि चालीस मिल रहे हैं इसको, तो जिसको चालीस मिल गए इसका मतलब ये विजेता यहाँ पे घोषित होगा। मतलब जिसको ज़्यादा वोट मिलते हैं वो यहाँ पे विजेता होता है, first past the post system. ये चीज़ आपको पता है। अब बात ऐसी कि राष्ट्रपति के इलेक्शन की, देखो राष्ट्रपति के इलेक्शन में आपको पता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का यूज है वो होता है। और उसमें भी क्या होता है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली में भी दो चीज़ें होती हैं, एक तो होती है एकल संक्रमणीय पद्धति और दूसरी होती है सूची पद्धति। और भारत में जो राष्ट्रपति का इलेक्शन होता है वो होता है एकल संक्रमणीय, एक सेकंड में लिख देता हूँ यहाँ पे, एकल संक्रमणीय पद्धति, ठीक है। और जो दूसरी पद्धति होती है उसका नाम है सूची पद्धति, यानी कि सूची मेथड। तो सूची मेथड होता है ये तो यूज किया जाता है यूएसए में, मतलब यूएसए के जो राष्ट्रपति का इलेक्शन होता है वो सूची मेथड से होता है, और इंडिया के राष्ट्रपति का इलेक्शन वो होता है एकल संक्रमणीय पद्धति। ये दोनों किसी का पार्ट है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। और वैसे भारत में जो नॉर्मली देखा जाता है मतलब इलेक्शन की सिस्टम वो होता है आनुपातिक, सॉरी जो फर्स्ट पास्ट है पोस्ट सिस्टम, उसके बेसिस पे नॉर्मली इलेक्शन है वो होते हैं, बट राष्ट्रपति का अलग है, वो हमने यहाँ पे देख लिया। अब बात ठीक है, हमने ये सारी चीज़ें देख ली, राष्ट्रपति की पावर भी हम आगे एक एक करके डिस्कस करेंगे। अब देखो महाभियोग थोड़ा देख लेते हैं यहीं पे कि राष्ट्रपति का इम्पीचमेंट करना है महाभियोग, तो उसका क्या सीन है।
देखो दो चार छोटे छोटे फैक्ट हैं। पहली बात तो ये है कि महाभियोग लाना हो तो कोई भी सदन में लाया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि लोकसभा में लाना है, राज्यसभा में, कहीं से भी आप शुरुआत कर सकते हो। और जो इम्पीचमेंट का जो प्रोसीजर है वो इंडिया ने कहाँ से अडॉप्ट की है, यूएसए से। मतलब इंडिया ने जो राष्ट्रपति का इम्पीचमेंट का सीन है महाभियोग का, वो यूएसए से अडॉप्ट किया है। किसी भी सदन में इम्पीचमेंट की प्रोसीजर स्टार्ट की जा सकती है। बस इसके लिए कंडीशन ये है कि जिस भी सदन में लाई जा रही है ना, उस सदन के कम से कम वन बाई फोर्थ यानी कि जो पच्चीस परसेंट सदस्य हैं वो एक नोटिस तैयार करें और उस पर साइन करके दें, तभी आगे स्पीकर उसको स्वीकार करेगा और फिर आगे उस पर कार्रवाई की जा सकती है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि वन बाई फोर्थ पर्सन है वो नोटिस देंगे स्पीकर को या फिर जो वहाँ पे चेयरपर्सन है उसको, इसके बाद में आगे कार्रवाई की जाएगी। और दूसरी कंडीशन ये ध्यान रखनी है कि राष्ट्रपति को इसके लिए चौदह दिन का टाइम दिया जाता है कम से कम, कि भाई चौदह दिन पहले इन्फॉर्म करना होता है कि भाई साहब आपके अगेंस्ट हम ऐसे ऐसे इम्पीचमेंट लाने की बात कर रहे हैं, तो अब आप देख लो आपको क्या करना है। फिर बात आती है मेजोरिटी की, तो मेजोरिटी होती है यहाँ पे टू थर्ड स्पेशल मेजोरिटी। देखो जितनी भी मेजोरिटी है ना, बेसिकली जैसे कि एब्सोल्यूट मेजोरिटी होती है, सिंपल मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी में दो तीन तरह की होते हैं, इन सबको हम अलग से डिस्कस करेंगे ताकि आपको वो लेक्चर मिल रहे ना, तो जब भी आपको मेजोरिटी देखनी हो आप वहाँ से देख सकते हो। तो वो मैं आपको अलग से पोस्ट कर दूंगा, मतलब पॉलिटी वाले लेक्चर में ही जो सीरीज़ है इसमें करूँगा, बट अलग से आपको एक दो दिन में उसका नोटिस दे दूंगा और फिर वहाँ आप इनको बारे में देख लेना, क्योंकि ताकि आपको जब भी रिवीजन करना हो तो ईजिली आपके लिए काम है वो सेट हो जाएगा। तो ये तो हमने मोटा मोटा यहाँ पे सीन देख लिया। अब बात ऐसी है, उपराष्ट्रपति को भी लग गया थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। देखो उपराष्ट्रपति है वो क्या होता है, उपराष्ट्रपति का वैसे तो कोई रियल में कोई पद नहीं होता है, वो बेसिकली राज्यसभा का हेड होता है। आपको पता होगा कि राज्यसभा का वैसे हेड मतलब पदेन सभापति। उपराष्ट्रपति वैसे कोई पद नहीं है, बस पदेन सभापति के नाम से उसको मतलब सैलरी वगैरह सब कुछ मिलता है, और बाकी वो काम जैसे कि राष्ट्रपति साहब छुट्टी पे गए हुए हैं तो उस कंडीशन में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का काम है वो सारे करता है। जो भी उनको सैलरी वगैरह कुछ भी मिलता है ना, वो एक्चुअली उसे राज्यसभा के पदेन सभापति के नाम से मिलती है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, जो कि आर्टिकल 64 में यहाँ पे मेंशन की गई है। और बाकी आपको बताइए कि राष्ट्रपति की जो पावर होती है उनका यूज़ करना है। खैर हम राष्ट्रपति की पावर को भी कवर करने वाले हैं। एक सेकेंड, हाँ, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के इलेक्शन को लेके कोई भी विवाद होता है ना, उसका सॉल्यूशन केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में होता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के इलेक्शन को लेके कोई भी बाउंडर हो गया है तो उसका सॉल्यूशन कहाँ होगा। और रही बात फिर बाकी जो एमपी वगैरह की, जैसे कि वो एमपी हो, कैबिनेट मंत्री वगैरह हो, अगर इनको लेके कोई भी इश्यू हो गया है तो वो एक्चुअली हाई कोर्ट में होता है। ये आपको ध्यान में रखना है। जो भी उससे रिलेटेड हाई कोर्ट होता है वहाँ पे उसकी सुनवाई होती है, डायरेक्टली वो सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते।
अगर हाई कोर्ट के डिसीजन से वो नाखुश हैं तभी वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि डायरेक्टली वो सुप्रीम कोर्ट में अपील करें। पहले उनको हाई कोर्ट में ही जाके मामला सेट, मतलब हाई कोर्ट में उनको याचिका दायर करनी पड़ेगी, पीआईएल वगैरह, इसके बाद में ही वो जा सकते हैं और हाई कोर्ट से नीचे उनके केस की सुनवाई नॉर्मली नहीं होती है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि राष्ट्रपति का पद है ना, वो मतलब एक सेकंड के लिए भी खाली नहीं रह सकता। अगर नए राष्ट्रपति, जैसे कि मान लो कि पुराने राष्ट्रपति की छुट्टी होने वाली है, तो उस कंडीशन में पहले ही हमें नए राष्ट्रपति के इलेक्शन करवाने होते हैं और फिर उनको मतलब अपॉइंट करना होता है। यानी कि राष्ट्रपति का पद खाली नहीं रहता है, प्रधानमंत्री का जरूर पद फिर भी खाली रह जाता है, बट राष्ट्रपति का पद एक सेकंड के लिए भी खाली नहीं रहता है। मतलब वहाँ पे कोई ना कोई होता है, चाहे उपराष्ट्रपति हो या फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी बैठ सकते हैं स्पेशल केसेज में। तो ये आपको फैक्ट ध्यान में रखना चाहिए। वैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उन्होंने एक बार राष्ट्रपति का पद संभाला था। कब? वो संभाला था 1967 में। उस टाइम पे कौन थे चीफ जस्टिस? थे एम हिदायत तुल्ला। एक महीने के लिए उन्होंने पदभार संभाला था राष्ट्रपति का। तो एक ऐसा केस भी हुआ हुआ है जो कि आपको थोड़ा मतलब ऐसे पता होना चाहिए कि भाई ऐसे ऐसे भी इंडिया में सीन हुए हैं। अब बात ये आती है राष्ट्रपति की पावर की बात करते हैं। देखो राष्ट्रपति की पावर है वो वैसे आर्टिकल 72 में है। उनकी कौन कौन सी पावर है, एक तो हम देखेंगे यहाँ पे वीटो पावर, फिर आगे देखेंगे उन्हें हम कार्यपालिका की पावर यानी कि जो Executive पावर है वो देखेंगे। इसके बाद में हम उनकी विधायी पावर हैं वो देखने वाले हैं, यानी कि जो Legislative पावर हैं कौन कौन सी उनको देखेंगे। फिर उनकी जो आपातकाल, देखो आपातकाल वैसे हम अलग से डिस्कस करेंगे, काफ़ी बड़ा चैप्टर हो जाता है आपातकाल, इमरजेंसी, तीन तरह की इमरजेंसी हैं उनको हम अलग से कवर करेंगे। इसके बाद में और भी छोटी मोटी पावर होती हैं अन्य पावर, उनको भी हम कवर है वो कर लेंगे। और वीटो पावर तो हमने यहाँ पे देख लिया, खैर वीटो पावर को हम अलग से डिस्कस है वो करने वाले हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, अभी हम सबसे पहले वीटो पावर से शुरुआत कर लेते हैं ताकि उनको जल्दी से कवर यहाँ पे कर सकें। हाँ देखो राष्ट्रपति को वीटो की पावर क्यों दी गई है पहले ये देखते हैं। आपको पता है कि जब भी कोई कानून बनना होता है तो उसको लेके पहले लोकसभा राज्यसभा में प्रोसेस चलती है वो विधेयक को लेके, और उसके बाद में राष्ट्रपति जब तक साइन नहीं करता तब तक वो कानून नहीं बनता है। तो इसका मतलब राष्ट्रपति का एक अहम रोल हो जाता है, जब राष्ट्रपति साइन कर देते हैं किसी भी मतलब विधेयक पे तो जाके कानून बन रहा है वो लास्ट में। और अगर राष्ट्रपति को ऐसा लग रहा है कि भाई साहब ये कहीं ना कहीं धांधलेबाजी कर रहे हैं, मतलब ये जो कानून बन रहा है ये सही नहीं है या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, या फिर जो भी है हमारी विधायिका है वो जल्दबाजी में कानून बना रही है, तो उस कंडीशन में राष्ट्रपति को वीटो पावर दी गई है कि भाई वो जल्दबाजी या कोई सही ढंग से कानून नहीं बन रहा हो, उस कंडीशन में ऐसा कानून नहीं बने जो कहीं ना कहीं देश की और कानून की छवि को धूलमिल करे या फिर कोई भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल कांड वगैरह ना हो जाए, तो उसके लिए राष्ट्रपति को वीटो पावर दी गई है। बेसिकली हमारे संविधान में तीन तरह की वीटो पावर हैं। एक तो है यहाँ पे एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट को वैसे हिंदी में बोला जाता है अत्यंतिक वीटो, और दूसरी होती है निलंबनकारी। निलंबनकारी को वैसे बोलते हैं सस्पेंसरी वीटो, और तीसरी होती है Pocket Veto. जल्दी से हम देख लेते हैं क्या है, एक मिनट लगेगी हमें। Absolute Veto का क्या सीन है? देखो Absolute Veto वो है कि राष्ट्रपति के पास पावर होती है कि भाई जो भी संसद ने विधेयक पारित किया ना उसको अपने पास सुरक्षित कर लेता है, मतलब कुछ नहीं बोल रहा है हाँ या ना, बस अपने पास रख लिया। और वो आपको पता है ओबियसली अगर अपने पास रख लिया, कोई भी स्टैंड नहीं लिया, इसका मतलब वो पढ़ा पढ़ाई खत्म ही हो गया एक तरीके से, क्योंकि उस पर कोई एक्शन ही नहीं लिया गया है, न्यूट्रल मोड पे है राष्ट्रपति साहब। तो ये होता है Absolute Veto का सीन। मतलब राष्ट्रपति को लग रहा है कि नहीं सही नहीं है, तो इसलिए वो क्या करते हैं, ना हाँ ना कुछ, चुपचाप बैठ गए बस। उन्होंने आगे से आया उनके पास विधेयक और उन्होंने कुछ नहीं किया, चुपचाप मतलब ड्रोन में डाल के रख दिया, कुछ नहीं बोल रहे हैं। फिर आता है यहाँ पे निलंबनकारी, सस्पेंसरी। निलंबनकारी में क्या सीन होता है कि राष्ट्रपति इसका यूज़ तब करते हैं जब विधेयक को उनको वापस भेजना होता है भाई ये पुनर्विचार के लिए, मतलब कि आप एक बार फिर से इसको रिकंसिडरेशन रिकंसिडरेशन के लिए भेजते हैं राष्ट्रपति कि भाई आप एक बार विचार कीजिए, हमें ये सही नहीं लग रहा, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। तो देखो राष्ट्रपति एक बार तो उनको वापस भेज सकते हैं, मतलब लोकसभा राज्यसभा को एक बार तो वापस भेज सकते हैं विधेयक को कि आप विचार कीजिए, बट अगर उन्होंने वापस भेज दिया ना तो फिर राष्ट्रपति को उस पर साइन करना ही होता है, उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं होता। हाँ, आप एक चीज़ ध्यान रखना कि जो धन विधेयक है ना वो राष्ट्रपति की अनुमति के बाद ही मतलब एक तरीके से आगे कंटिन्यू किया जाता है। मतलब अगर धन विधेयक लाना हो, मनी बिल लाना हो, तो पहले राष्ट्रपति से परमिशन लेनी होती है, इसके बाद ही उसको भेजा जा सकता है, इससे पहले नहीं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि भाई राष्ट्रपति है उसकी अनुमति के बाद ही धन विधेयक पारित किया जा सकता है। और एक चीज़ हाँ ये कि धन विधेयक के मामले में राष्ट्रपति को निलंबनकारी वीटो की पावर नहीं दी गई है। क्यों? क्योंकि जब राष्ट्रपति की अनुमति से ही वो बिल लाया गया है तो ऑब्वियसली उसके लिए वापस विचार करने के भेजना तो बेवकूफ़ी वाली बात है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि मनी बिल है उसको लेके सीन ऐसा किया गया कि राष्ट्रपति को सस्पेंशन वीटो की पावर लिमिट लगा दी गई है। राष्ट्रपति हाँ उसको होल्ड पे रख सकते हैं, मतलब राष्ट्रपति जो मनी बिल है उसको लेके हाँ ना कुछ भी नहीं बोल सकते, वो चल सकता है, बट वो उसको वापस कंसिडरेशन के लिए नहीं भेज सकते। इसलिए नहीं भेज सकते क्योंकि भाई उनकी अनुमति के बाद तो वो पेश किया गया था, तो ऐसा थोड़ी हो सकता है फिर तो वो तो कहीं ना कहीं गलत हो गई ना बात। फिर तीसरा आता है Pocket Veto. तो Pocket Veto कहीं ना कहीं स्टार्टिंग में जो हमने एब्सोल्यूट में देखा था वीटो, उसके जैसा ही है। Pocket Veto का सीन ये है कि राष्ट्रपति वीटो पे कोई सहमति नहीं देते, ना तो उसे स्वीकार करते हैं और ना ही उसे वापस भेजते हैं, बस उसको अनिश्चित टाइम के लिए सस्पेंड करके रख देते हैं, मतलब कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, एक तरीके से Absolute Veto जैसा ही ये सीन है। राष्ट्रपति ने अपनी पॉकेट में डाल लिया उसको, अब वो कुछ नहीं बोल रहे हैं, तो इसका यूज है वो मेनली किया जाता है।
देखो यूएसए में तो जो राष्ट्रपति होते हैं ना, उनके पास तो जो ये Pocket Veto वाला सीन है तो दस दिन के लिए होता है, बट इंडिया में ऐसा सीन नहीं है। इंडिया में यह है कि भाई साहब जब तक चाहे राष्ट्रपति उसको इन्फिनिटिव टाइम के लिए अपनी पॉकेट में रख सकते हैं, उस पर हाँ या ना उन्हें कुछ नहीं बोलना होगा। तो ये हमने यहाँ पे देखा जो जो इम्पोर्टेंट थी एक एक करके उनको। अब हम आगे हैं उनको और कवर करते हैं। हाँ, अब जो जो और पावर थी ना उनको एक बार हम जल्दी से कवर करते हैं, अगर लेक्चर काफ़ी लंबा हो रहा है बट हमें कवर तो करना होगा। तो एक बार थोड़ा विधायी पावर को देखते हैं, मतलब ये जो Executive पावर है वो। देखो विधायी पावर ऐसी है कि जैसे कि राष्ट्रपति हैं वो संसद की बैठक को बुला सकते हैं, उसको स्थगित कर सकते हैं, लोकसभा को विघटित कर सकते हैं, नए सत्र का आह्वान कर सकते हैं, और ये सारे काम है राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं। इसी के साथ ही जब भी कोई नए इलेक्शन होते हैं तो उसके बाद आपको पता है कि हर साल जो नया सेशन होता है उसका पहला सेशन एक्चुअली राष्ट्रपति अपॉइंट मतलब अटेंड करते हैं, वो एक स्पीच देते हैं, इसके बाद में आगे धन्यवाद प्रस्ताव वगैरह पारित है वो किया जाता है। तो इस तरह की पावर होती हैं, वो होती हैं विधायी पावर। और इसी की तरह आपको बताऊं कि लोकसभा में दो जो एंग्लो इंडियंस हैं उनके लिए सीटें रिजर्व की गई हैं, तो ये सारी पावर राष्ट्रपति की एक विधायी पावर में ही आती हैं। और अगर हम बात करें राष्ट्रपति की विधायी पावर में, तो जैसे कि कोई भी विधेयक को अपनी स्वीकृति देना है तो ये सारी विधायी पावर में आ जाती हैं। खैर एक एक करके हम इनको आगे मतलब जब हम लक्ष्मीकांत कवर करेंगे तो सारी पावर को ब्रीफली डिस्कस करेंगे। इसके बाद में हमारी यहाँ पे बात आती है वित्तीय शक्तियों की। देखो वित्तीय शक्तियों में एक तो आप सबसे अच्छा एग्जाम्पल ले सकते हो धन विधेयक को, कि धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से ही संसद में पारित मतलब पेश किया जा सकता है। इसी के साथ ही ग्रांट की अगर कोई भी मांग हो तो वो राष्ट्रपति की सिफारिश के बाद ही पेश की जा सकती है। ग्रांट की देखो आपको पता है ज़रूरत होती है, जब भी नया बजट आता है तो नया बजट होता है, इसके बाद उसको इम्प्लीमेंट होने में टाइम लगता है, तो इसलिए कुछ पैसा चाहिए होता है, तो जो ग्रांट वाला काम है वो एक्चुअली राष्ट्रपति की मतलब अनुमति के बाद ही होता है। इसी के साथ ही स्टेट और सेंटर के बीच में पैसे का बंटवारा करना हो तो फाइनेंस कमीशन की ज़रूरत होती है, हर पाँच साल में गठित किया जाता है, वो सारा काम भी राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है, मतलब राष्ट्रपति ही उसके लिए आगे प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। न्यायिक पावर की देखें, न्यायिक पावर कौन सी होगी? न्यायिक पावर मतलब न्यायालय की पावर। देखो सबसे बड़ी बात तो एक तो ये है कि जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, सीनियर जज होते हैं, मतलब उन जजों की अपॉइंटमेंट का काम है वो राष्ट्रपति ही करते हैं। इसके बाद अगर उनको एडवाइस वगैरह लेनी हो तो भी राष्ट्रपति से ही लेते हैं, या फिर जैसे कि मृत्युदंड वगैरह के केसेस में भी कोई बार डिस्कशन करना होता है तो वो राष्ट्रपति करते हैं। फिर और जैसे सैन्य पावर की बात करूँ, छोटी छोटी पावर हैं खैर ये सैन्य पावर में से वो आ जाती हैं कि जो भारत की सभी सैन्य बल हैं उनका हेड कौन होता है, सेनापति, और राष्ट्रपति खुद होते हैं, चाहे जल सेना हो चाहे थल सेना हो चाहे वायु सेना, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इमरजेंसी प्रोविजन की हम बात करें तो राष्ट्रीय आपातकाल होता है, इसके साथ ही राष्ट्रपति शासन होता है, और इसके बाद में एक होता है वित्तीय आपातकाल। इनको खैर हम अलग से कवर करेंगे क्योंकि अलग से एक काफ़ी बड़ा चैप्टर है वो हो जाता है। तो इस तरीके की पावर है वो है। फिर एक इंपॉर्टेंट पावर रहेगी कार्यकारी पावर।
कार्यकारी पावर ये है कि जैसे कि सारा जो भी काम है भारत के नाम पे वो सारा बिल तो राष्ट्रपति का कटता है और काम रियल में कौन करता है, प्रधानमंत्री। यानी कि भारत सरकार के सभी शासन संबंधित कार्य राष्ट्रपति के नाम पे किए जाते हैं और राष्ट्रपति नियम भी बना सकते हैं ऐसे कि भाई उनका जो आदेश है वो एक तरीके से एक अनुदेश वैलिड है। जैसे राष्ट्रपति ने कोई अनाउंसमेंट कर दी कि भाई ऐसा होगा कल से, तो वो एक तरीके से एक वैलिड फॉर्म है, वो एक तरीके से एक टाइप का कानून जैसा ही है, कानून नहीं है बट कानून जैसे ही वो प्रभावी है वो होगा। इसी के साथ जो बाकी मंत्रियों की नियुक्ति है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, वो आपको पता है राष्ट्रपति ही करते हैं, तो ये उनकी एक्चुअली कार्यकारी पावर में इंक्लूड है, वो हो जाती हैं। इसी के साथ ही जो अटॉर्नी जनरल की अपॉइंटमेंट करने हो, और हम बात करें कि कंट्रोनल जो ऑडिटर जनरल होते हैं उनकी अपॉइंटमेंट करनी हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट की बात हो, इसी के साथ ही जो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की अपॉइंटमेंट हो, ये सारे काम वो खुद ही करते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसी के साथ ही अनुसूचित जाति, जनजाति और जो पिछड़े वर्ग के जो कमिश्नर हैं उनके जो आयोग के हेड होते हैं उनकी अपॉइंटमेंट का काम भी राष्ट्रपति करते हैं। केंद्र और सेंटर के हाँ केंद्र और स्टेट के बीच में आपस में कोई अंतर्जातीय परिषद का बनानी हो, इंटर स्टेट काउंसिल बनानी हो, वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। या फिर कोई भी एरिया को शेड्यूल्ड एरिया, शेड्यूल्ड ट्राइब मतलब शेड्यूल्ड ट्राइबल एरिया घोषित करना हो तो वो सारे काम राष्ट्रपति के द्वारा ही किए जाते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और एक इम्पोर्टेंट जो केंद्र शासित प्रदेश यानी कि जो यूनियन टेरिटरी है ना, यूटीज, उनका जो प्रशासन है वो राष्ट्रपति खुद संभालते हैं किसी के द्वारा। जैसे कि मतलब एक वहाँ पे प्रशासक को नियुक्त किया जाता है और उन प्रशासक वो प्रशासक डायरेक्टली राष्ट्रपति के अंडर काम है वो करते हैं। मतलब कि जो यूटीज़ में जो प्रशासक हेड होते हैं वो राष्ट्रपति को रिपोर्ट करते हैं और फिर वो उस तरीके से काम करते हैं। तो ये थी कार्यकारी पावर। खैर आज का लेक्चर काफ़ी लंबा होगा, आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम आगे कल जो और बाकी चीज़ें रह गई हैं उनको कवर करेंगे। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। तो thank you, thank you very much for discussion. और हाँ गाइज प्लीज़ आप वीडियो को शेयर कीजिए करिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके। और अगर आपको वीडियो में कोई भी कमी है, कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताया करो। आप लोग कमेंट करके कुछ बताते ही नहीं हो, हाँ ना, बस वीडियो के बारे में आपका कुछ ओपिनियन है, क्या चेंज करने हैं, कौन सी चीज़ ऐड करनी है, तो आप प्लीज़ कुछ ना कुछ रिव्यू है वो ज़रूर प्रोवाइड करवाएं।